पिछले तीन दशकों के दौरान डिजिटल टेक्नोलॉजी ने हमारे दैनिक जीवन को बदल दिया है। हर उम्र के लोग अब बड़ी मात्रा में उपलब्ध ऑनलाइन सूचना और संचार प्लेटफार्मों का लाभ उठा रहे हैं, जो उन्हें एक दूसरे से जोड़ते हैं। अधिकांश एडल्ट्स प्रतिदिन इंटरनेट का उपयोग करते हैं और चार में से एक अधिकांश समय ऑनलाइन होता है। न्यूरोसाइंटिस्ट्स ये जानने की कोशिश में लगे हैं कि डिजिटल तकनीक हमारे दिमाग और व्यवहार को कैसे बदल रही है। आंकड़े बता रहे हैं कि लगातार टेक्नोलॉजी का उपयोग दिमाग के कार्य और व्यवहार को सकारात्मक और नकारात्मक दोनों तरीकों से प्रभावित करता है। उदाहरण के लिए, कुछ वृद्ध व्यक्ति इंटरनेट का उपयोग जानकारी प्राप्त करने के लिए कर सकते हैं ताकि अपडेट रह सके। हालाँकि, कुछ इन नई तकनीकों को अपनाने में असमर्थ हैं। कई अध्ययनों से पता चला कि अत्यधिक स्क्रीन समय, वीडियो गेमिंग, इंटरनेट उपयोग आदि और कंसंट्रेशन के बीच एक गहरा रिलेशन है। ये संबंध हर उम्र के लोगों में पाया गया है। हालाँकि इस संबंधों का कारण क्लियर नहीं है, लेकिन इसके लिए अटेंशन की कमी और मल्टीटास्किंग को जिम्मेदार ठहराया जा सकता है। जब लोग लगातार इस टेक्नोलॉजी का उपयोग कर रहे हैं तो उनके पास ऑफलाइन बातचीत करने और अपने दिमाग को उसके डिफ़ॉल्ट मोड में आराम करने के कम अवसर मिल रहे हैं। सोशल आइसोलेशन, तनावपूर्ण वातावरण से राहत देने की कोई भी एक्टिविटी मददगार हो सकती है। उदाहरण के लिए, संगीत सुनना आपको एक ब्रेक देकर तनाव मुक्त कर सकता है। बहुत सारे ऐसे ऐप्स भी हैं जो आपकी माइंडफुलनेस बूस्ट करती हैं, मेडिटेशनल एक्सरसाइजेस को डिज़ाइन करके आपको मन की शांति देती हैं। लेकिन समस्या तब शुरू होती है जब हम टेक्नोलॉजी को आपसी बातचीत के मुकाबले अधिक प्राथमिकता देना शुरू कर देते हैं। नब्बे प्रतिशत युवा फेसबुक, ट्विटर, स्नैपचैट और इंस्टाग्राम जैसे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का उपयोग करते हैं और वो इन साइटों पर कम से कम एक बार रोजाना जाते हैं। जैसे जैसे तकनीक पर निर्भरता बढ़ती है, बच्चे अपने विचारों और भावनाओं को दूसरों के विचारों और भावनाओं से दूर एक बुलबुले में बंद कर लेते हैं। जैसे जैसे टॉकिंग स्किल्स और सकारात्मक बातचीत चरमराती जाती है, वैसे वैसे टेक्नोलॉजी बच्चों की मानवता के प्रति भावना को बदलना शुरू कर देती है। वे दूसरों के प्रति कम दयालु और असंवेदनशील हो जाते हैं। कितना विरोधाभास है, टेक्नोलॉजी में प्लग इन किया और दुनिया से अनप्लग्ड हो गए। किशोरों में स्मार्टफोन और टच स्क्रीन का अधिक समय तक उपयोग करना एक अच्छी नींद लेने में बाधा ला रहा है। इसके कारण रात में उनकी कई बार आंख भी खुल जाती है। वयस्कों में स्मार्टफोन का अधिक उपयोग कम और अकुशल नींद से जुड़ा है। नींद की खराब क्वालिटी दिमाग में कई परिवर्तनों को जन्म देती है, जैसे कि कार्यात्मक कनेक्टिविटी में कमी और ग्रे मैटर की मात्रा में कमी। ग्रे मैटर यानी दिमाग का वो हिस्सा जो हमारी इंटेलिजेंस को निर्धारित करता है। इससे अल्जाइमर रोग का खतरा बढ़ जाता है। यह स्पष्ट नहीं है कि स्क्रीन या मीडिया सामग्री को देखने का कार्य नींद में बाधा डालता है या नहीं। हालाँकि यह सर्वविदित है कि लाइट की वेवलेंथ नींद को नियंत्रित करने वाली सर्केडियन रिदम को प्रभावित करती है। कंप्यूटर और फोन की एलईडी स्क्रीन से धीमी तरंग और नीली रोशनी निकलती है जो सर्केडियन रिदम में हस्तक्षेप करती है। ऐसा नहीं है कि डिजिटल टेक्नोलॉजी हमारे लिए नुकसानदेह ही है, बल्कि ये टेक्नोलॉजी ब्रेन की सेहत को फायदा पहुंचाने में भी मददगार है।
जैसे कि मस्तिष्क को मजबूत करने वाले न्यूरल व्यायाम, दिमाग की सोचने और समझने की ताकत को बढ़ाने वाले प्रोग्राम और मेंटल हेल्थ के ऑनलाइन सपोर्ट सिस्टम, स्पेशल कार्यक्रम, वीडियो गेम और अन्य ऑनलाइन मटेरियल शामिल हैं जो हमको मेंटल एक्सरसाइज प्रदान कर सकते हैं। डिजिटल टेक्नोलॉजी के उपयोग के सकारात्मक और नकारात्मक दोनों प्रभावों पर ध्यान देने के साथ साथ भविष्य की रिसर्च को प्रौद्योगिकी के उपयोग और मेंटल हेल्थ के बीच संबंधों को और स्पष्ट करने की आवश्यकता है। दोस्तों, मेरे नए वीडियोस और लेटेस्ट अपडेट्स के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें।